नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुरेंद्र कुमार और आप देख रहे हैं Smart Technical चैनल। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, अगर आपका labour card, majdoorcard या फिर श्रमिक कार्ड बना हुआ है तो आपको सरकार के तरफ से आपके बैंक अकाउंट में एक एक हज़ार रुपया भेज दिए गए हैं। तो लिस्ट में अपना नाम कैसे देखते हैं, अगर आपको लिस्ट में नाम नहीं है तो आपको क्या करना पड़ेगा, ये सारी जानकारी हम इस वीडियो में बता देंगे। तो ये वीडियो को पूरा देखिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि मैं इस तरह का वीडियो नया नया लाता रहता हूं। तो क्या करना है, सबसे पहले मोबाइल में गूगल या क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है और सिंपली यहाँ पर सर्च कर देना है U P B O C W dot in, ठीक है। और अगर आप अदर स्टेट से हैं तो आपको यूपी के जगह पर दूसरा अपना स्टेट का नाम दे करके और सिंपली सर्च कर, कर देना है। सर्च कर देने के बाद अब आपके सामने में एक नया पेज खुल के आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर श्रमिक, श्रमिक का जो ऑप्शन है इसके ऊपर में एक बार आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर एक बार क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक कर देने के बाद अब आपके सामने में कई सारे ऑप्शन खुल के आ जाता है। अब आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पर श्रमिकों की सूची जनपदवार ब्लॉकवार, आपको सिंपली ये वाला पर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक कर देने के बाद फिर से एक नया पेज ओपन हो जाएगा। आपको इस, इस पेज को पूरी तरह से ओपन, ओपन होने देना है। ये पेज लोडिंग ले रहा है, ये खुल के आ गया है। अब अब आपको यहाँ पर सबसे पहले जनपद का नाम सेलेक्ट कर लेना है। जनपद यानी आपका ज़िला का नाम क्या है इसमें से मिल जाएगा। तो चलिए हम यहाँ पर जनपद का नाम सेलेक्ट कर लेते हैं। जनपद का नाम सेलेक्ट कर लेने के बाद अगर आप नगर निकाय से है तो आप नगर निकाय वाला पर टिक कर देना है। अगर आप विकास खंड यानी ग्रामीण क्षेत्र से है तो यहाँ पर विकास खंड के ऊपर टिक कर देना है। टिक कर देने के बाद अब आपके, अब आपको यहाँ पर इस ज़िला में जितने भी विकास खंड है इसमें जो भी आपका विकास खंड है उसको सेलेक्ट कर लेना है। तो चलिए हम यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर कार्य की प्रकृति यानी labour card बनाते समय आप कार्य का नाम क्या दिए थे उसका नाम यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। आपको labour card में फ़ोटो के नीचे आपको कार्य का नाम मिल जाएगा, वह कार्य का नाम यहाँ पर सेलेक्ट कर ले कर लेना है। तो चलिए हम यहाँ पर कार्य का नाम सेलेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पर राजमिस्त्री का कार्य को सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर सबमिट का जो ऑप्शन है इसके ऊपर में एक बार क्लिक कर देना है।
इसके ऊपर क्लिक कर देने के बाद अब आपके सामने में यहाँ पर ये खुल के आ जाएगा। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं इसमें आपका नाम जो भी है यहाँ पर आप एक एक करके आप देख सकते हैं नीचे से ऊपर तक। और इसमें आपको हम बता देते हैं क्या क्या इसमें है। यहाँ पर आपको मिल जाएगा क्रम संख्या, नई पंजी संख्या और पुरानी पंजी संख्या, श्रमिक का नाम, पंजी का तारीख, जिस समय आप labour card बनवाए थे उसका डेट यहाँ पर मिल जाएगा। उसके बाद पिता या पति का नाम, अस्थाई पता, अस्थाई पता, मोबाइल नंबर, आखिरी का चार डिजिट नीचे में मिल जाएगा। और उसके बाद यहाँ पर वर्तमान उड़ान तिथि, जनपद और नगर निकाय, कार्य का प्रकार, और यहाँ पर आपको फ़ोटो भी मिल जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर संपूर्ण ब्यौरा ब्यौरा अगर देखना चाहते हैं तो व्यू के ऊपर में एक बार क्लिक कर देना है, इसका संपूर्ण ब्यौरा बता देगा। तो इसमें इस तरह से आप अपना नाम इसमें देख सकते हैं। अगर आपका नाम इसमें नहीं है तो आप सी एस सी सेंटर में जा कर के और आधार कार्ड से labour card को सत्यापन करवा लेना है। अगर आप खुद से करना चाहते हैं तो इसके लिए हम एक वीडियो बना देंगे जो आधार कार्ड से सत्यापन कैसे करते हैं labour card को। तो दोस्तों आप कमेंट करके भी आप पूछ सकते हैं जो आपके बैंक अकाउंट में पैसा आया है या नहीं आया है, आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो इस तरह से आप अपना लिस्ट में नाम देख सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।